हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं कि आप सब बढ़िया होंगे। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Theomox 125 dry syrup के बारे में बात करेंगे। इसके अंदर आपको जो दवाई देखने के लिए मिलती है वो किस चीज़ में काम आती है, मतलब किस किस बीमारी में आपके बच्चों के काम आती है, किस तरीके से आपको ये उनको पिलानी चाहिए, पूरी जानकारी इसी वीडियो में इस सिरप के बारे में जानने वाले हैं। तो अगर आप अपने यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास आज जो है वो है Theomox 125 dry syrup है, जिसके अंदर आपको जो साल्ट, कॉम्पोजिशन, फार्मूला, ड्रग जिस भी नाम से आप दवाई को जानते हैं वो मिलती है। इसके अंदर Amoxicillin ओरल suspension आपको इसके अंदर 125 mg में देखने के लिए मिल जाता है। अब आप कह रहे होंगे 125 कहाँ लिखा है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ अगर जितना भी लिखा होता है वो उतनी mg में ही दवाई होती है। देखिए यहाँ आप यहाँ देख सकते हैं Amoxicillin 125 mg। तो ये 125 mg की दवाई है। तो इसका जो यूज़ है ये एक एंटीबायोटिक सिरप है जो आपके बच्चों के बैक्टीरियल इन्फेक्शन से होने वाली दिक्कत परेशानियों में ज़्यादातर काम आती है। जैसे कि आपके बच्चों के दांत, खाज, खुजली, फोड़ा फुंसी हो जाना, कहीं से कट जाना, जैसे कहीं पे चोट वोट लग जाती है तो उस पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने का बहुत चांसेस बढ़ जाते हैं, उन पर मतलब कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, तो आप इसको पिला सकते हैं उनको। और ये सिरप पैरासीटामोल suspension के साथ लगाकर भी दी जाती है, वो नमूनिया में दी जाती है। जैसे कि आपके बच्चों को नमूनिया बुखार हो गया है तब ये सिरप और एक पैरासीटामोल सिरप दोनों मिलाकर दी जाती हैं। और अगर आप एक ही सिरप अपने बच्चों को देंगे तो आपके बच्चों के फोड़ा फुंसी, दांत, खाज, खुजली, कटे हुए में जैसे कहीं पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है तब ये आपके काम आएगा। उससे अदर मतलब कि कोई भी किसी चीज़ में भी ये आपके काम नहीं आएगा, इस बात का आप ध्यान रखना, ओके। और अगर आपके बच्चों को कोई ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, दिक्कत परेशानी हो जाती है जो इसको पिलाने से नहीं जा रही है, तो मैं आपको कंसल्ट करूंगा कि आप सबसे पहले अपने किसी भी करीबी डॉक्टर को दिखाएं और उनकी सलाह के बिना कोई भी अदर मेडिसिन यूज़ ना करें। अब मैं आपको इसको पिलाने का तरीका बता देता हूँ। आप इसमें देख सकते हैं आपको ढक्कन मिलता है, आधा ढक्कन आपको पिलाना है भर भर कर। जैसे कि अगर आपके बच्चे तीन साल से लेकर पाँच साल तक के हैं तो आपको आधा आधा ढक्कन ढाई ढाई एम एल, और अगर आपके बच्चे पाँच साल से लेकर दस, ग्यारह, बारह साल तक के अगर आपके बच्चे हैं तो आप इसको पूरा भरकर भी सुबह शाम पिला सकते हैं। आपको दो ही टाइम पिलाना है, क्योंकि जो एंटीबायोटिक्स दवाई होती हैं जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन से कॉज होने वाली दिक्कत परेशानियों में काम करती है वो दो टाइम ही दी जाती हैं, तीन टाइम नहीं दी जाती हैं। इस बात का आप ध्यान रखना। और अगर आपके कोई डॉक्टर है वो आपको कंसल्ट करता है कि आप तीन टाइम पिला सकते हैं तो आप तीन टाइम पिला सकते हैं, क्योंकि वो आपके बच्चे की कंडीशन फेस टू फेस देखकर वो आपको सजेस्ट करता है कि आपको इस टाइम पिलानी चाहिए, ओके।